हेलो फैमिली, तो आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी मूवी का एक्सप्लेनेशन लेके आई हूँ जो बहुत ही अच्छा मैसेज कन्वे करती है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलो इस प्यारे से भूत वाली मूवी की एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। मूवी की स्टार्टिंग हमारे मेन लीड से होती है जिसका नाम वोनी है, जो पुलिस में है और वो अपनी छुट्टी के दिन काम कर रहा है, जिसकी वजह से उसकी गर्लफ्रेंड का उसको कॉल आता है जो एकदम से भड़की हुई होती है। छुट्टी के दिन काम करोगे तो गर्लफ्रेंड भड़केगी ही। नेक्स्ट सीन एक बस पर शिफ्ट होता है जहाँ पर एक गुंडा सा आदमी किसी दादी माँ को काफ़ी तंग कर रहा होता है और बस वाले सारे चुपचाप देख रहे होते हैं, बट इतने में एक लड़की उसकी वीडियो बनाने लग जाती है और वो गुंडा सा आदमी उसको भी बकवास करने लग जाता है, लाइक डराने लग जाता है। एक मोटा सा आदमी उस गुंडे को घूर कर देखता है और हमें लगता है अब यहाँ एक्शन सीन होगा, बट वो मोटा सा आदमी उस गुंडे को बिना कुछ कहे निकल जाता है बस से बाहर कि हाँ मेरा स्टॉप है, जिस पर वो लड़की भी साथ में उतर जाती है और उस मोटे से आदमी को बोलती है कि हद है, आप जिम चलाते हो फिर भी आपने हेल्प नहीं की, और वो उस मोटे से आदमी को मुक्का मार के भाग जाती है, लाइक आप किसी चीज़ के लिए भी अच्छे नहीं हो, आपने उस बूढ़ी दादी की हेल्प नहीं करी। और यहाँ हमें पता लगता है ये मोटा सा आदमी और कोई नहीं, हमारा सेकंड मेल लीड है जिसका नाम जंगसू है, जो हमेशा अपने काम से काम रखता है और किसी की भी हेल्प नहीं करता, और जिसका रीज़न हमें आगे पता लगेगा। जंगसू का जिम होने के साथ साथ वो एक जूडो टीचर भी है। इतने में जंगसू को एक डॉक्टर का कॉल आता है और यहाँ हमें पता लगता है कि जंगसू की एक बेटी भी है और उसकी बेटी की अब सर्जरी होने वाली है, और जिस बात को लेकर जंगसू बहुत ही खुश है और वो अपनी बेटी की सर्जरी के लिए अपना जिम भी बेचने के लिए तैयार है। हाँ, स्टोरी फिर वोंग ही पर शिफ्ट होती है जो अपनी गर्लफ्रेंड से डरते डरते उसकी शॉप पर पहुंचा होता है और उसकी गर्लफ्रेंड मछलियाँ बेचती होती है। इतने में वहाँ खड़ी कस्टमर वोन ही की जीएफ से पूछती है कि आप सिंगल हो, और उसकी जीएफ तो ऑलरेडी उस पर भड़की हुई थी, जिस पर बोलती है हाँ मैं सिंगल हूँ। उसके जाने के बाद वोनी बोलता है तूने ऐसे क्यों बोला तू सिंगल है, पर वोन ही अपनी गर्लफ्रेंड को पीच बोलकर मनाने लग जाता है कि चलना डेट पर चलते हैं, बट उसकी गर्लफ्रेंड तो उस पर इतनी भड़की हुई थी कि पहली बात तो ये है कि मेरे को ये सारी मछलियाँ बेचनी है, दूसरा तो छुट्टी के दिन काम करता है, तीसरा तो अपने आप को चोट भी लगवाया है, लाइक उसको वो नहीं पर इतना गुस्सा था कि वो उसके पीछे एक लात दे मारती है। आगे से जख्मी होकर बताइयो मेरे को। वो नहीं बाद में क्या करता है, चुपके से अपनी गर्लफ्रेंड की शॉप से सारी फिशेस खरीद लेता है उसको बिना पता लगे। देन वो नहीं अपनी जीएफ के पास आता है चेंज कर कर के चल डेट पर चले, बट वो नहीं की गर्लफ्रेंड उसको बिठाती है। देन उसकी चोट पे बैंडेज लगाती है, चाहे वो नहीं की गर्लफ्रेंड उस पर कितना भी गुस्सा करे, केयर तो करती है ना। और ये सब देखकर बोन ही के फेस से स्माइल बिल्कुल नहीं जाती है, इन दोनों काफ़ी लवी डवी होने लग जाते हैं। इतने में हम जंगसू उस मोटे की बेटी को देखते हैं जो टेडी बियर के साथ जूडो की प्रैक्टिस कर रही होती है, बट जैसे उसके फादर आते हैं वो कोई और काम करने लग जाती है, बट जंगसू को पता लग जाता है कि उसकी बेटी जूडो की प्रैक्टिस करती है, जिसकी वजह से वो उसको डांटते हैं और उसे स्कूल के लिए तैयार कर कर उसको स्कूल छोड़ देते हैं। एक्चुअली जंगसू की बेटी को हार्ट की प्रॉब्लम होती है, इसीलिए वो ज़्यादा भाग नहीं सकती है, ना ही कोई हैवी काम कर सकती है। एंड सीन फिर पुलिस स्टेशन पर शिफ्ट होता है वोंगी और इसका फ्रेंड, इसका नाम गधा है और इसकी शक्ल अच्छे से याद रखना, और एक इनका चीफ, यानी कि इन तीन बंदे हैं, वोंगी, गधा और चीफ। इतने में एक अंकल बड़े एटीट्यूड में पुलिस स्टेशन में एंट्री लेता है, जिसको वोंगी अवॉइड करने की कोशिश करता है बट स्टिल नहीं कर पाता।
वो इंसान वोंकी को काफ़ी कुछ सुना देता है कि हद है, मेरा बेटा शाम में इतनी लेट घर आ रहा है, अगर उसके साथ कुछ हो गया तो उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा, तू मेरे बच्चे को ढूंढ और मेरे घर पे छोड़ के जा। में हमें पता लगता है वो इंसान जिस बच्चे को ढूंढने की बात कर रहा था वो उसका कोई बच्चा नहीं, उसकी बिल्ली थी। और वो नहीं उसी बिल्ली को ढूंढने के लिए रात में निकला होता है, बट इतने में वहाँ पर वो एक अनएक्सपेक्टेड थिंग देखता है। रास्ते वहाँ गर्ल्स की ट्रैफिकिंग हो रही है, उनकी बहन का पीछा करने लग जाता है। इतने में वहाँ वो जंगसू की बहन देखता है और उसको लगता है कि जंगसू इस ट्रैफिकिंग में भी शामिल होगा, बट एज अ ऑडियंस हमें भी यही लगता है कि जंगसू भी इस ट्रैफिकिंग में शामिल होगा बिकॉज उसको अपनी बेटी की सर्जरी के लिए पैसे चाहिए थे। वो नहीं उसकी वैन चेक करने के लिए बोलता है, बट जंगसू उसको भगा देता है कि ले ऐसा कुछ नहीं करा है मैंने, मैं बहुत इनोसेंट बंदा हूँ। नेक्स्ट मॉर्निंग जंगसू अपनी बेटी को स्कूल छोड़ता है और वहाँ वोन ही भी किसी काम से आया होता है एंड वो देखता है कि जंगसू की बेटी स्कूल ना जाकर किसी और रास्ते से किसी और रूम में जा रही है। एंड वो मोटे जंगसू का पीछा करते करते उसकी जिम तक पहुंच जाता है, देन उसकी वैन और उसकी फ़ोटो लेकर वहाँ से भाग जाता है बिकॉज उसे जंगसू पर शक होता है कहीं ये भी गर्ल्स ट्रैफिकिंग में शामिल तो नहीं। देन वो ही कन्वीनियंस स्टोर पे जाता है कुछ सामान लेने के लिए एंड वो सामने वाले नाइट क्लब पे उसी इंसान को देखता है जिस जिसे उसने रात को देखा था गर्ल्स ट्रैफिकिंग करते टाइम। देन वो ही उस स्टोर के थ्रू उस क्लब पे नज़र रखने लग जाता है, बट इतने में उसके चीफ और उसके फ्रेंड का उसको कॉल आता है ड्रिंक के लिए। यहाँ जंगसू भी अपनी बेटी के लिए मछलियाँ खरीदने आया होता है पीच की शॉप में। अरे पीच वोन ही की जीएफ का निकनेम है। यहाँ फादर और डॉटर का एक क्यूट सा सीन देखने को मिलता है। जंगसू की बेटी को मछलियाँ बिल्कुल भी पसंद नहीं होती, इसलिए वो अपने फादर को बोलती है कि मैं मछलियाँ बिल्कुल भी नहीं खाऊंगी। एंड उसके फादर कोई नहीं, मैं तेरे को ज़बरदस्ती खिलाऊंगा। एंड उसकी बेटी नहीं मैं उल्टी कर दूंगी। उसके फादर मैं तेरे को फिर से खिला दूंगा। नहीं मैं फिर से उल्टी कर दूंगी। उसके फादर जब तू सो रही होगी मैं तेरे को तब खिला दूंगा। उसकी बेटी कोई बात नहीं, जब मैं सुबह उठूंगी मैं फिर उल्ट दूंगी। देन जंगसू अपनी जिम को बेचने की बात कर ही रहा होता है, बट इतने में उसका चेला वहाँ पर आ जाता है। ये जंगसू का चेला है, इसको मैं जंगसू का चेला ही बोलूँगी। एक दादी गिर जाती है और वोंगी भी वहाँ पर होता है और जंगसू की बेटी भी उसकी हेल्प करने के लिए वोंगी की हेल्प मांगती है और वो भागती है, जिसकी वजह से उसकी सांस बढ़ जाती है। इतने में जंगसू के फादर वहाँ पर आ जाते हैं और वो अपनी बेटी को डांटने लग जाते हैं कि हद है, क्यों भागी तू, देखा ना तेरी सांस फिर से चढ़ाई, कितनी बार तेरे को समझाया है कि दूसरों की हेल्प नहीं करनी। वो वोन ही को भी डांट देता है अपनी बेटी के साथ साथ और देन अपनी बेटी को वहाँ से लेके चला जाता है। वोन ही उस कन्वीनियंस स्टोर के थ्रू उस नाइट क्लब पे नजर रखने लग जाता है एंड इतने में वहाँ वो जंगसू को देखता है जो वहाँ किसी बंदे से पैसे लेता है एंड देन वो उस मोटे यानी जंगसू का पीछा करने लग जाता है। उसी टाइम वोन ही देखता है नाइट क्लब की पिछले वाली गली में एक लड़की भागने की कोशिश कर रही होती है जिसको गुंडो एकदम ज़बरदस्ती से पकड़ता है और वो लड़की अपना फ़ोन वहीं फेंक देती है एंड गुंडे उसको मार पीट कर अंदर ले जाते हैं। वोन ही को उस लड़की का फ़ोन मिल जाता है एंड वो भी उनको फॉलो करते करते ऊपर तक पहुंच जाता है नाइट क्लब के अंदर। वहाँ पर वोन ही देखता है कि उस लड़की को मार पीट रहे होते हैं बिकॉज उसने अपने फ़ोन पे गर्ल्स ट्रैफिकिंग की एक सबूत इकट्ठा कर लिया होता है, लाइक वीडियो बनाई होती है। अब ये वीडियो वोन ही के हाथ लग गई होती है एंड वो वहाँ से निकल कर गधे को ये वीडियो दिखाता है ह्यूमन ट्रैफिकिंग की कि देख मैंने सबूत इकट्ठा कर लिया और ये मेमोरी कार्ड मेरे पास है। इतने में वोन ही को किसी का कॉल आता है और वो वहाँ जाता है। एक्चुअली वोन ही ने एक घर खरीद लिया होता है, हमें बाद में पता चलेगा ये घर किस चीज़ के लिए है। इतने में वोन ही को गधा कॉल कर कर अपने पास बुलवाता है।
जंगसू भी उस टाइम मार्केट आया होता है कुछ लेने, बट उसकी कार उठा ली जाती है बिकॉज वो नो पार्किंग में खड़ी थी। और इतने में वो वोंगी को वहाँ से जाते हुए देखता है और जंगसू को ये लगता है कि शायद वोंगी ने ही ऐसा करा होगा उसकी बहन को उठवाने के लिए एंड वो उसका पीछा करने लग जाता है एंड वो भी उस जगह पहुँच जाता है। वोन ही जब गधे के बताई हुई जगह पर पहुंचता है वहाँ पर कोई नहीं होता, बट एकदम से वोन ही पर कोई अटैक करता है और उसको बहुत बुरी तरीके से पीटने लग जाता है। इवन वो वोन ही को गाड़ी से भी उड़ा देते हैं और वोन ही वहीं पर बेहोश हो जाता है। इतने में जंगसू वहाँ पर गुस्सा करते हुए आ जाता है कि अबे तू है कहाँ, तूने मेरी गाड़ी कहाँ उठाई। और वो गुंडे जंगसू को भी पीटते हैं, उसको भी घायल कर देते हैं और जंगसू भी बेहोश हो जाता है। और इतने में यहाँ गधे की एंट्री होती है तो अपने दोस्त को बेहोशी की हालत में देखकर एकदम से घबराने लग जाता है, उसे उठाने लग जाता है और उन गुंडों को डांटने लग जाता है कि तुम्हें तो जस्ट मेमोरी कार्ड चाहिए था, तो तुमने इसको इतनी बुरी तरीके से क्यों पीटा। यहाँ हमें पता लगता है कि गधा भी उन गुंडों के साथ मिला हुआ है एंड वो गुंडों को मारने लग जाता है, बट गुंडे उल्टा उसे ही मारने लग जाते हैं। गधा जल्दी जल्दी एम्बुलेंस मंगवाता है वोनही को रेस्क्यू करवाने के लिए बिकॉज वोनही की हालत बहुत सीरियस हो जाती है। हॉस्पिटल में वोनही और जंगसू इमरजेंसी रूम में होते हैं, बट इतने में वोनही की गर्लफ्रेंड भी एकदम रोते रोते भागते हुए वहाँ पर आती है और डॉक्टर गधे पर गुस्सा करने लग जाती है कि जब वोनही इतनी बुरी तरीके से पिट रहा था तो था कहाँ, तूने कुछ किया क्यों नहीं, और वहाँ पर इतना जोर से रोने लग जाती है। बट इतने में वोनही वहाँ पर आकर उसको चुप करवाने लग जाता है एंड वो भी देखता है उसकी बॉडी तो सामने पड़ी है एंड उसकी सोल बाहर है, और ये जानकर वो एकदम से घबरा जाता है और वहाँ से बाहर चला जाता है एंड वो एकदम से अपने आप को टेस्ट करने के लिए गाड़ी के सामने खड़ा हो जाता है टेस्ट करने के लिए, पर गाड़ी जैसे उसके नज़दीक आती है वो एकदम से उछल कर साइड हो जाता है कि भाई मैं मरता मरता बचा, बट एकदम से गाड़ी उसके ऊपर से चली जाती है और उसको फाइनली बिलीव हो जाता है कि हाँ वो इस टाइम आत्मा है। लिटरली मेरी हंसी निकल गई कि वो नहीं क्या आत्मा बनेगा रे तू। यहाँ जंगसू को होश आ जाता है बिकॉज वो आउट ऑफ डेंजर होता है। यहाँ पुलिस वाले जंगसू से पूछताछ करने आए होते हैं कि उस दिन रात को आखिर हुआ क्या था, बट जंगसू को उस रात के बारे में कुछ नहीं पता था, इसलिए पुलिस वालों को भी कुछ नहीं पता चलता। इतने में बोंग ही की आत्मा जंगसू से टकराती है और ये क्या, जंगसू वोंग ही को देख सकता है। देखकर वोन ही तो बहुत खुश हो जाता है, पर मेरे को वोन ही की किस्मत पे बहुत हंसी आती है, लाइक तेरे को ये मोटा ही मिला था जो तेरे को देख सकता था। यहाँ वोंग ही जंगसू को समझाने की कोशिश करता है कि मैं आत्मा और मेरी बॉडी वहाँ है, बट जंगसू उसकी बात नहीं समझता। बट जब वो देखता है कि उसकी बॉडी ट्रांसपेरेंट है एंड जब वो उसकी बॉडी को अलग हॉस्पिटल रूम में पड़े हुए देखता है तो उसका रिएक्शन कुछ इस तरह होता है। बाद में जब जंगसू को होश आता है तो उसको लगता है शायद वो सपना था, बट वॉन ही फिर उसके सामने खड़ा होता है और नर्स को वो दिख नहीं रहा होता है और नर्स को लगता है कि शायद जंगसू को ऐसी मतलब इल्यूजन्स हो रहे हैं। जंगसू डर के वॉन ही से भागने लग जाता है कि लाइक तू आत्मा है कि क्या है, लाइक तेरी बॉडी वहाँ पे है, और मतलब वो उससे इतना डर के भागने लग जाता है, बट वॉन ही उसके पास आके बैठ जाता है एंड दोनों बातें करने लग जाते हैं। तो यहाँ वॉन ही की ये भी गलतफहमी दूर हो जाती है कि जंसू गर्ल ट्रैफिकिंग में शामिल था, क्योंकि जंसू बताता है कि उस रात को वो अपनी वाइफ की एशेज़ को देखने आया था। टाइमिंग मिक्स मैच होने की वजह से वॉन ही को जंगसू पर एकदम शक हो गया था एंड वो क्लियर हो गया। एंड वॉन ही जंगसू को अपनी हेल्प करने के लिए बोलता है, जिस पर जंगसू बोलता है ले मैं तो बंदों की हेल्प नहीं करता, मैं भूतों की हेल्प काहे को करूँ। जंगसू स्टिल वॉन ही से डर रहा होता है कि नहीं तू भूत ही है।
अब मोटा जंगसू वोन ही से दूर भाग रहा होता है कि यार तू भूत है पिशाच है क्या है, तू मेरे पीछे लग गया। बट वोन ही उसी के पीछे लगा होता है मोटे के पीछे कि नहीं तू ही मेरे को देख सकता है, तू ही मेरे को सुन सकता है, तू ही मेरी हेल्प कर सकता है। यहाँ गधा हॉस्पिटल में वोनी की गर्लफ्रेंड से मिलने आया होता है कि कहीं उसको उस मेमोरी कार्ड के बारे में नहीं पता, बट इतने में नर्स वोनी की जीएफ को बाहर बुला देती है और गधे को किसी का कॉल आता है और उस टाइम वोनी की सोल भी वहीं पर थी एंड वो भी गधे को फॉलो करते हुए उसके पीछे चली जाती है। गधा उसी नाइट क्लब में जाता है और वो सभी गुंडों से बहुत गुस्सा होता है कि उसने उसके फ्रेंड वोनी को इतनी बुरी तरीके से पिटा कि वो मरने की हालत में, इसलिए वो अपनी गन निकाल कर सभी को मारने के लिए तैयार हो जाता है। इतने में स्टोरी में एक और ट्विस्ट, चीफ आकर गधे को रोकते हैं और यहाँ पे सबसे बड़ा खुलासा होता है, चीफ गधा इन गुंडों के साथ गर्ल्स ट्रैफिकिंग में मिले हुए थे और उस टाइम वोन ही की आत्मा भी वहाँ थी और उसे भी ये सब कुछ पता लग जाता है और उसको बहुत ज़्यादा दुख और शॉक फील होता है। जाने से पहले चीफ गुंडों को बोलता है कि उस रात का जो जो विटनेस था उनको मार दो। अब वो नहीं तो मरने की हालत में होता है, बचा होता है जंगसू, उसको मारने के लिए गुंडे हॉस्पिटल आते हैं। यहाँ जंगसू अपना इलाज करवाने के लिए नर्स के यहाँ जंगसू अपना इलाज करवाने के लिए नर्स के पास आया होता है, बट इतने में वोन ही आता है और उसको समझाता है कि यहाँ से निकल, तेरे पीछे गुंडे आने वाले हैं और गुंडे और पुलिस सब मिली हुई है। बट जंगसू को उस टाइम वो बात समझ नहीं आता है एंड वो गुस्से से वोन ही की आत्मा को बोलने लग जाता है कि तू यहाँ से चली जा। अब वोन ही की आत्मा नर्स को नहीं दिख रही होती, इसलिए नर्स बेचारी डर जाती है और वो कमरे से बाहर चली जाती है। थोड़ी देर में सच्ची में वो गुंडे जंगसू पर हमला कर देते हैं, बट जंगसू भी जूडो मास्टर था, वो भी उनको मारकर बच बचाकर भागने लग जाता है एंड वोंगी की आत्मा एकदम उसको सेफ प्लेस पर ले जाकर सेव कर देती कर देती है और साथ में जंगसू को डांटती है, तेरे को पहले बोल रहा था बचने के लिए, तेरे को तब समझ नहीं आ रहा था। यहाँ वोनही की गर्लफ्रेंड वोनही की बॉडी का हॉस्पिटल में बहुत अच्छे से ध्यान रख रही होती है, बट इतने में नर्स वोनही की गर्लफ्रेंड को उसकी बिलोंगिंग्स देती है। वोनही के सामान में वो मैरिज रजिस्ट्रेशन का फॉर्म देखती है और नेक्स्ट डे जाकर अपनी मैरिज रजिस्टर करवा देती है। जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूँ, बाहर की कंट्रीज़ में इंडिया जैसा सिस्टम नहीं है कि भाई सात फेरे लिए शादी होगी, वहाँ पर आपको अपनी शादी रजिस्टर करवानी पड़ेगी तभी वो शादी आपकी वैध मानी जाएगी। हॉस्पिटल आकर वो मैरिज वाला फॉर्म अपने वोनही को दिखाने लग जाती है और साथ में उसको गुड न्यूज़ देती है कि हमारा बेबी भी होने वाला है। ये सभी बातें वोनही की आत्मा वहाँ खड़ा होकर सुन रहा था, बट वो स्टिल कुछ बोल रहा है या कुछ करे, वो उसकी गर्लफ्रेंड को ना सुनना था ना दिखना था। नहीं वो वोनही का पर्स देखने लग जाती है जिसमें उसके साथ साथ वोनही की फ़ोटो थी। हमें वोनी की जीएफ के जीवन के बारे में बताया जाता है कि वोनी के मम्मी पापा मर गए थे और उसका जो पुराना घर था वो भी बिक गया था एंड वो ड्रंक होकर हमेशा अपने पुराने घर के पास आ जाती थी और पुलिस वाले उसको पकड़ के समझाते थे कि अब वो तेरा पुराना घर है, लाइक वहाँ जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। बट वोनी बोलती थी नहीं, चाहे कुछ भी हो जाए मैं अपना वो वाला घर पाकर ही रहूँगी। यहाँ पर फर्स्ट टाइम वोनी अपनी गर्लफ्रेंड से मिला था। पर्स से वो मेमोरी कार्ड गिर जाता है और वोनी की गर्लफ्रेंड फटाफट गधे को कॉल लगा देती है कि हाँ वो मेरे को मेमोरी कार्ड मिल गया है और वोनी की आत्मा उसको ऐसे करने से रोक रही होती है, बट स्टिल वो उसको ना दिख रही होती है ना सुन रही होती है। फिर अपनी गर्लफ्रेंड की सेफ्टी के लिए वो ही फटाफट जंगसू के पास जाता है कि मेरी गर्लफ्रेंड की मदद करो, बट जंगसू खुद ही टेंशन में होता है बिकॉज उसको उसकी बेटी काफ़ी टाइम से मिल नहीं रही होती। वोंग ही को याद आता है कि उसने उसकी बेटी को स्कूल से बाहर किसी रूम में जाते हुए देखा था, इसलिए वो जंगसू को फटाफट उसको बताता है एंड जंगसू फटाफट अपनी बेटी को वहाँ से रेस्क्यू करता है। यहाँ फाइनली वॉन ही को भी पता लग जाता है कि जंसू की बेटी को कोई प्रॉब्लम है। यहाँ पर फिर जंसू अपना पास्ट बताने लग जाता है।
मेरी बेटी को ये बीमारी मेरी वाइफ के थ्रू ही मिली है और चार साल पहले जब मैं अपनी कार में अपनी वाइफ और बेटी के साथ कहीं जा रहा था तो रास्ते में मैंने कार एक्सीडेंट देखा तो अपनी मैंने गाड़ी वहीं पार्क की और मैं उनकी हेल्प करने के लिए चल पड़ा। बट इतने में एक बड़ी बहन मेरी कार से बहुत बुरी तरीके से टकराई, जिस वजह से मेरी वाइफ ऑन द स्पॉट मर गई और मेरी बच्ची बच गई। उस दिन से आज तक मैं काफ़ी अपने आप को गिल्ट में फील करता हूँ कि काश मैं उस दिन किसी की हेल्प ना करता और अपना सीधा चला रहता तो काश मेरी वाइफ ज़िंदा होती। अच्छा तो ये रीज़न है कि जंगसू कभी किसी की हेल्प नहीं करता। वोन ही की गर्लफ्रेंड ने वो मेमोरी कार्ड देख लिया होता है और वो मेमोरी कार्ड वो गधे को दे देती है कि प्लीज़ मेरे बीएफ को इंसाफ मिलना चाहिए, उन सभी गुंडों को पकड़वा देना। वोन ही गुस्से से अपने दोस्त को मारने जाता है बिकॉज उसको तो पता है वो गुंडों के साथ मिला है, पर जैसे ही वो अपने दोस्त को मारता है उसके दोस्त को तो नहीं लगती पर डस्टबिन को लग जाता है और डस्टबिन हिलने लग जाता है। हाँ, हॉस्पिटल में वोन ही की हालत भी इतनी ख़राब हो जाती है कि डॉक्टर उसकी गर्लफ्रेंड को बोल देते हैं कि वोन ही की हालत अब बहुत ही ख़राब है, लाइक अब वो ज़्यादा जी नहीं सकता। अगर वोन ही की गर्लफ्रेंड को बहुत दुख होता है एंड वो अपनी और वोन ही की मेमोरीज याद करते करते घर को जाने लग जाती है एंड वोन ही की आत्मा भी उसके पीछे चल रही होती है, बट इतनी में वोन ही की गर्लफ्रेंड को कोई किडनैप कर कर ले जाता है। और नहीं वही गुंडे होते हैं जो वोन ही की गर्लफ्रेंड से उसका मेमोरी कार्ड चाहते होते हैं जिसमें वो मतलब एविडेंस होते हैं। जंगसू को भी डॉक्टर के थ्रू पता लगता है कि उसकी बेटी को जो डोनर मतलब अपना हार्ट डोनेट करने वाला था उन्होंने मना कर दिया एंड वो भी काफ़ी टूट जाता है और अकेला कहीं खड़ा होता है और इतने में वो ही उसके पास जाता है और उससे हेल्प मांगता है कि प्लीज़ मेरी गर्लफ्रेंड को वो गुंडे उठा के ले गए हैं, मैं वैसे भी जल्दी मरने वाला हूँ, प्लीज़ मेरी हेल्प कर। जंगसू कुछ नहीं बोलता पर बाद में एकदम से वो वोन ही की हेल्प करने के लिए तैयार हो जाता है। यहाँ गधा उन गुंडों को बोल रहा होता है कि वोन ही की गर्लफ्रेंड को छोड़ दो, बट वो गुंडे उल्टा गधे को ही मारने लग जाते हैं एंड उससे मेमोरी कार्ड भी ले लेते हैं एंड उसको भी मार पीट के वोन ही की गर्लफ्रेंड के साथ बांध कर बिठा देते हैं। हाँ, वो गुंडा चीफ को भी बोलने लग जाता है कि अब तेरे रिटायरमेंट का टाइम हो गया, अब ये पावर पैसा सारा मेरे हाथों में दे दे, बट इतने में चीफ उसको गुंडे को ही पिटवा देते हैं अपने बंदों से। पुलिस पुलिस ही होती है, चाहे वो किसी भी देश की हो, उसके साथ होशियारी बिल्कुल भी नहीं। जंगसू उसका चेला और वोन ही अपनी गर्लफ्रेंड की लोकेशन निकालकर उसको ढूंढने के लिए पहुंच जाते हैं। ओपन करने के लिए जंगसू का चेला एक बटन दबा देता है जिससे एकदम से बर्फ गिरने लग जाती है, बट देन वो सडनली उस मेन डोर को खोलकर अंदर चले जाते हैं। यहाँ वही थोड़े एक्शंस वाले सीन दिखाए जाते हैं। अबे जंगसू सभी मतलब गुंडों को पीटता पूटता है, देन आगे ढूंढने चले जाते हैं। वोन ही को स्टिल अपनी गर्लफ्रेंड नहीं मिलती और यहाँ चीफ को भी पता लग जाता है कि कोई ना कोई उनके अड्डे पे घुस गया एंड वो भी वहाँ से निकलने की तैयारी कर रहे होते हैं। वोन ही यहाँ अपनी गर्लफ्रेंड को ढूंढने आगे चला जाता है और जंगसू यहाँ चीफ से लड़ता है एंड उसको एकदम से पकड़ कर रखता है, बट इतने में पुलिस वाले आते हैं एंड वो मोटे यानी जंगसू को ही पकड़ के लेके जाने लग जाते हैं। यहाँ टोटल गेम चेंज हो जाती है। एक्चुअली यहाँ सीआईडी की एंट्री होती है और हमें पता लगता है कि गधे ने सीआईडी को सब कुछ बता दिया था और सारे एविडेंस दे दिए थे और वो खुद भी जेल जाने के लिए तैयार हो गया था बिकॉज उसको अपने फ्रेंड की हालत से बहुत ही पछतावा फील हुआ था। और यहाँ सीआईडी चीफ को अरेस्ट करने वाली होती है, बट चीफ उन्हीं की बंदूक लेकर उन्हीं को डराने लग जाता है। फोन ही को याद आता है कि वो अपनी पावर से कुछ चीज़ों को टच कर सकता है, इसीलिए वो फटाफट कोशिश करता है उस बटन को दबाने के लिए और जैसे ही वो बटन दबता है सारी बर्फ़ चीफ पर आके गिरती है और इतने में वो चीफ उठ के जैसे गन उठाने लग जाता है, इतने में जांगसू उसको एकदम से धोबे पे झाड़ देता है।
वॉन ही की गर्लफ्रेंड को भी रेस्क्यू किया जाता है। देन वोन ही जंगसू की हेल्प से अपनी गर्लफ्रेंड को उसी घर लेके जाता है जो घर उसने पहले खरीद लिया था। जंगसू के थ्रू अपनी गर्लफ्रेंड से बातें करने लग जाता है बिकॉज उसकी गर्लफ्रेंड को वो थोड़ा ना दिख रहा था, बट उसकी गर्लफ्रेंड को भी ये मजाक लगता है। बट इतने में वोन ही उसको पीच कह के बुलाता है, जो बात उसकी गर्लफ्रेंड और उसको ही पता था, जिसकी वजह से वोन ही की गर्लफ्रेंड को यकीन हो जाता है। और इतने में वोन ही की गर्लफ्रेंड अपने बीएफ को भी देखने पाती है। टाइम वोन ही अपनी गर्लफ्रेंड को दिखता है और दोनों में काफ़ी इमोशनल टॉक होती है। एंड वोन ही उसको बताता है कि मेरे को अपना एहसान चुकाने के लिए मैं अपना दिल जंगसू की बेटी को डोनेट कर रहा हूँ और मेरे को अब जाना पड़ेगा बिकॉज मैंने तेरे को और अपने बीवी को सेव कर लिया। जंगसू को अपनी गर्लफ्रेंड का ध्यान रखने का बोलता है एंड दोनों बहुत ही रोने लग जाते हैं एंड एक दूसरे को एट लास्ट टाइम दोनों बहुत टाइटली हग करते हैं एंड बहुत रोते हैं। हॉस्पिटल में वोन ही की बॉडी से भी आंसू गिर जाते हैं और फिर हमें सीन दिखाया जाता है कि जंगसू की बेटी का हार्ट ट्रांसप्लांट होने वाला है और ये वही डॉक्टर ये सर्जरी कर रहा है जिसको जंगसू ने उस दिन एक्सीडेंट में बचाया था जिस दिन उसकी वाइफ की डेथ हुई थी। इस बात का जंगसू पर इतना इफेक्ट पड़ता है कि जहां वो बस में उस गुंडे को कभी कुछ नहीं बोलता था, इस बार वो उस गुंडे के सामने आके खड़ा हो जाता है और गुंडे को लगता है शायद उसका स्टॉप आ गया, वो उतरने वाला है। बट इस बार जंगसू उसको बहुत बुरे तरीके से पीटता है, इवन बस वाले भी उसके लिए क्लैपिंग्स करते हैं। तो जहाँ सभी की हेल्प करने से कतराता था वो आज की डेट में सभी की हेल्प करता है, इवन सभी की। देन जंगसू का जूडो जिम भी बहुत अच्छे से चलने लग जाता है और इतने में जंगसू की बेटी भागते हुए बोनी की गर्लफ्रेंड के पास जाती है। बोनी की गर्लफ्रेंड उस बच्चे को देखते बहुत खुश हो जाती है और उसको हग कर कर उसकी हार्ट बीट सुनने लग जाती है। ऑब्वियसली उसके बॉयफ्रेंड का ही हार्ट है। दूर खड़ी वोन ही की आत्मा भी उन्हें देख रही होती है और उन दोनों को खुश देखकर वो भी खुश होती है। इसीलिए कहते हैं किसी के जाने के बाद ज़्यादा दुख मत मनाओ, क्योंकि वो आपको दूर से कहीं से ना कहीं से आपको ज़रूर देख रही होती है। एंड पर्सनली ये क्यूट से गोस्ट वाली स्टोरी मेरे को तो बहुत अच्छी लगी। ज़रूरी नहीं हैप्पी एंडिंग उसी को होता है कि दोनों इकट्ठे हों, मतलब ये भी बहुत अच्छी हैप्पी एंडिंग है। इस मूवी का सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मैसेज यही है कि इंसान को कभी अपनी इंसानियत नहीं भूलनी चाहिए और हमेशा उसको सभी की हेल्प करनी चाहिए। टेल मी फैमिली, आपको ये मूवी कैसी लगी? जल्दी से मेरे को स्माइली से बताना। Okay, bye bye.